हेलो एवरीवन तो आज मैं लेके आई हूँ चिकन मैरिनेट करने का प्रोसेस आपके लिए। तो मैंने यहाँ पे जो है आठ से नौ पीसेस जो है ड्रम स्टिक्स लिए, यानी कि चिकन टंगड़ी ली है। तो इसमें इस तरह से हम कट लगा लेंगे। मैंने एक एक कट लगाया है। आप चाहो तो एक से ज़्यादा कट भी लगा सकते हो। ये आप चिकन ग्रिल कर रहे हो या फिर तंदूरी चिकन बना रहे हो तो उस चीज़ के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। इस तरह से अगर आप मैरिनेट करोगे तो चिकन बहुत ही मतलब जूसी बनता है और टेस्टी बनता है। तो सबसे पहले मैं एक बड़ा सा बर्तन ले लूँगी जिसमें मुझे चिकन को मैरिनेट करना है। तो इसके लिए मैंने सब हंग कर लिया है, यानी जमा हुआ जो दही का मतलब पानी वाला दही नहीं होना चाहिए, पानी नहीं होना चाहिए उसमें। थोड़ा सा कॉटन के कपड़े में आप बाँध दीजिए तो जो पानी निकल के जो रह जाता दही, वो मैंने यहाँ पे लिया है दो से ढाई चम्मच। और एक चम्मच डाला है इसमें हल्दी पाउडर। और ये है देगी मिर्च जो कलर देती है, बहुत ज़्यादा तीखी नहीं होती है, वो डाला है एक चम्मच। और यहाँ पे मैंने लिया है धनिया पाउडर एक चम्मच। और ये नमक है स्वाद अनुसार, ये भी मैंने एक चम्मच ही लिया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसे ले सकते हो। और साथ में यहाँ डालेंगे हम काली मिर्च का पाउडर। अगर आपके पास साबुत काली मिर्च है तो पीस के भी आप वो डाल सकते हो। तो ये मैंने थोड़ी सी डाली है काली मिर्च और वन टेबल स्पून यानी कि एक चम्मच के करीब डालेंगे हम अदरक लहसुन का पेस्ट। मैंने यहाँ पे कद्दूकस किया है, आप चाहो तो पेस्ट ले सकते हो। और यहाँ पे लिया है वन टेबल स्पून के करीब कसूरी मेथी। इसे तवे पे हल्का सा हम भून लेंगे क्योंकि रखे रखे जो है थोड़ा सा मॉइस्चर इसमें चला जाता है तो करारी नहीं रहती। तवे पे इस तरह से आप हल्का सा भून लोगे तो करारी हो जाती है। उसके बाद इस तरह से आप जो है हाथों के बीच में मसल लीजिए तो ये बिल्कुल पाउडर फॉर्म बन जाता है। तो मैं इसे इसमें मिला लूँगी। इससे टेस्ट जो है तंदूरी चिकन या फिर ग्रिल चिकन जो भी आप बना रहे हो उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो ये देखिए सारी चीज़ें मैंने इसमें डाल ली है, कुछ चीज़ें हम बाद में डालेंगे, पूरी वीडियो देखिएगा तभी आपको पता चलेगा। तो अच्छे से मैं इसको जो है मिक्स कर लूँगी चम्मच की हेल्प से। आप चाहो तो हाथों की हेल्प से भी कर सकते हो, हाथों से भी कर सकते हो। तो अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सारे मसाले जो है आपस में घुल मिल जाए। इस तरह से चिकन अगर आप मैरिनेट करोगे तो बहुत ही मतलब टेस्टी चिकन बनता है। तो उसके बाद हम सारा जो चिकन जितना मैंने लिया है आठ नौ पीसेस ये इसमें डाल देंगे। और जो ये हमने जो है पेस्ट तैयार किया है, मसाला तैयार किया है, इसको हाथों की हेल्प से, चम्मच से नहीं हाथों की हेल्प से हम जो है अच्छे से चिकन ड्रम स्टिक्स में अच्छे से इसे हम कोट कर लेंगे। जो ये कट लगाए हैं इसमें भी, ताकि अंदर तक ये मसाला जो है हमारा जाना चाहिए, तभी चिकन का जो है अच्छा टेस्ट आएगा।
इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है नींबू, आधा नींबू का रस। आप चाहो तो इसकी जगह विनेगर का यूज़ भी कर सकते हो, यानी कि सिरका का यूज़ भी कर सकते हो। थोड़ा सा मैं इसमें एक चम्मच के करीब डाल रही हूँ ऑयल। मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है। अगर आपके पास सरसों का तेल है, आप सरसों का तेल का यूज़ कीजिए, वो भी इसमें बहुत अच्छा लगता है। तो अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेंगे ताकि नींबू और जो ऑयल डाला है सारे मिक्स हो जाए आपस में। इसके बाद मैं हाथों की हेल्प से चिकन में इसको अच्छे से रब कर लूँगी, अच्छे से इसमें अप्लाई कर लूँगी हाथों से। एक बार इस तरह से आप चिकन बना के देखिए, बहुत ही टेस्टी बनेगा। यहाँ पे सिर्फ मैं आपको चिकन मैरिनेट करने का प्रोसेस बता रही हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे अच्छे से जो है मैरिनेट मैंने मतलब अच्छे से अप्लाई कर लिया है। उसके बाद आप चाहो तो प्लेट रख लीजिए या फिर फॉइल से इस तरह से इसे कवर करके फ्रिज में दो तीन घंटे आप रखिए। उसके बाद फिर से निकाल के आप तंदूरी चिकन या फिर ग्रिल चिकन, कोई भी चिकन आपको बनाना है आप बना सकते हो। बहुत ही मतलब टेस्टी बनेगा। तो मैं फ्रिज में रख रही हूँ, बाहर नहीं रखना है हमें, फ्रिज में रखना है। आप चाहो तो ओवरनाइट भी रख सकते हो, पर दो तीन घंटा इनफ रहता है। अगर ज़्यादा टाइम नहीं है तो एक घंटा भी आप रख सकते हो, आधा एक घंटा। तो ये देखिए यहाँ पे टाइम हो चुका है, दो ढाई तीन घंटा हो चुका है। तो चिकन बहुत अच्छे से मैरिनेट हो गया है। इसके बाद मैं यहाँ बनाऊंगी ग्रिल्ड चिकन। उसकी रेसिपी भी मैं इसी चैनल पे यानी कि इसके बाद अपलोड करूँगी, वो भी आप चेक करिएगा। तो ये था यहाँ पे चिकन मैरिनेट करने का प्रोसेस मैंने यहाँ पे बताया। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.